अगर आप सीमेंट या पैलेट या स्पॉन्ज किसी भी इंडस्ट्री में काम करते हैं, आप लोगों ने देखा होगा gearbox के ऊपर में एक छोटा सा पार्ट रहता है, बहुत बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट रहता है, उस पार्ट को हम लोग बोलते हैं Breather. तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Breather क्यों यूज़ किया जाता है, Breather यूज़ करने से क्या बेनिफिट होता है और उसमें जो सब प्रॉब्लम देखा जाता है वो क्यों देखा जाता है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले जान लेते हैं Breather का काम क्या होता है। जैसे आपको नाम से पता चल रहा है, ये एक ऐसा MECHANICAL डिवाइस है जो हेल्प करता है gearbox को ब्रेथ करने में, जिससे आपका बाहर का एयर अंदर आ सकता है और gearbox के अंदर का जो एयर रहता है वो बाहर जा सकता है। इससे फ़ायदा क्या होता है, इससे आपका जो हीट रहता है gearbox के अंदर वो रिलीज हो जाता है और gearbox में जो मॉइस्चर क्रिएट होता है आपका गियर घूमने से वो मॉइस्चर भी रिलीज हो जाता है। सबसे पहले जान लेते हैं gearbox में हम लोग का टेम्परेचर क्यों राइज करता है। gearbox में बहुत सारे मूविंग पार्ट रहते हैं, जैसे गियर से गियर इंटरमेश रहता है, gearbox में शाफ्ट रहता है, बेयरिंग रहता है, उसमें भी आपका मूविंग पार्ट रहता है। ये सब जब मूविंग पार्ट कंटिन्यूसली चलता है तो उसमें हीट जनरेट होता है। जब हीट जनरेट होता है तो वो ट्रांसफर होता है गियर ऑयल में। गियर आपके gearbox में गियर ऑयल में जो भी मॉइस्चर रहता है वो हीट की वजह से एक्सपांड करने लगता है। अगर एक बार आपका जो एयर अंदर में रह गया वो एक्सपांड करने लगा, उसको आपको बाहर निकालना जरूरी है। अगर आप उसको बाहर नहीं निकालेंगे तो आपका ऑयल सील भी डैमेज कर सकता है। इसके अलावा हम लोग अगर Breather यूज नहीं करते क्योंकि gearbox में उसका टेम्परेचर बढ़ेगा तो ये बेयरिंग को भी डैमेज कर सकता है या तो गियर को भी डैमेज कर सकता है। ये सब प्रॉब्लम हम लोग अवॉइड करने के लिए gearbox में Breather का यूज करते हैं। इसके बाद जान लेते हैं Breather में सब क्या प्रॉब्लम देखा जाता है। नॉर्मली हम लोग देखते हैं gearbox में Breather में एक ही प्रॉब्लम देखा जाता है, कभी कभी Breather से ऑयल लीकेज होता है। तो, तो पहले जान लेते हैं Breather में ऑयल लीकेज क्यों होता है और अगर आपका ऑयल लीकेज होता है तो उस कंडीशन में हम लोग इसका सोल्यूशन क्या करेंगे। अगर आपका Breather से ऑयल लीकेज हो रहा है तो सबसे पहले आपका ऑयल लेवल चेक कर लीजिए। अगर आपने ऑयल लेवल जितना रहना चाहिए gearbox से उससे ज़्यादा लेवल का डाल दिए हैं, गियर जब घूमता है तो वो सेंट्रीफ्यूगल फोर्स जनरेट करता है, इसलिए आपका जो गियर ऑयल रहता है वो ऊपर की तरफ फेंकता है, इस-, इसलिए आपके Breather के थ्रू ऑयल लीकेज हो सकता है। अगर, अगर आपका ऑयल लेवल ज़्यादा है तो आपको ऑयल कुछ रिलीज कर दीजिए और उसके बाद gearbox को चलाइए। उसके अलावा दूसरा कारण हो सकता है gearbox में जो ऑयल यूज होता है उसका विस्कोसिटी चेक कीजिए। आपका gearbox का कंपनी जो रिकमेंड करता है गियर ऑयल, आप उस गियर ऑयल को यूज ना करके लो विस्कोसिटी ऑयल यूज करते हैं तो उस कंडीशन में भी गियर ऑयल आपका ऊपर में फेंक सकता है। उस कंडीशन में कंपनी आपको जो gearbox का गियर ऑयल रिकमेंड करते हैं उस गियर ऑयल को ही यूज कीजिए। तो आज के इस वीडियो में मैंने आपको gearbox के Breather के डिटेल के बारे में बताया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है या तो आप इंडस्ट्री के रिलेटेड बहुत सारे वीडियो देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को Subscribe कर लीजिए।